ओम स्री गनी सायन अमदूस्तू एस्ट्रू समाधान यूट्यूब चैनल में आपका हार्दिक स्वागत है दोस्तू आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं एक अक्टूबर रविवार के रासी फलक के बारे में कि यह दिन मीन रासी वालों के लिए कैसा रहने वाला ह किन किन चीजों से इनको फाइदा होगा किन किन चीजों से इनको सावधान रहना होगा इनकी लव लाइफ कैसी रहेगी करियर कैसा रहेगा बिजिनी सर्वियापार कैसा रहेगा और स्वास्त की महत्पपोन जानकारी हम आपको देंगे और इस वीडियो के अंत में हम आपक कुछ से रिक्वेस्ट है अगर आप हमारे इस चैनल पर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें साथ में नोटिफिकेशन बेल को भी दबाएं जिससे समय समय पर आप लोगों तक हमारी ने ने वीडियो पहुंश सके चली दोस्तों बात करते हैं कैसा रहेगा मीन रासी वाल और लाबदायक सूचना आपको प्राप्त होगी दोस्तों और जानकारों के साथ अपने संबंदों को और अधिक मजबूत करें ये संबंद आपके लिए आर्थिक संबंदित कई नई उपलब्दियां उत्पन कर सकते हैं जो आपके भविश्य के लिए काफिल लाबदायक स संबंदित मामलों के हल होनी की भी आज संभावना हैं धन के निवेस संबंदित कारों पर आज आप विशेश रूप से ध्यान दें लाबदायक समय आज आपके लिए चल रहा है इसका आप भरपूर सदियो प्योग करें दोस्तों कर्म धर्म वे समाजिक सेवा संबंदित का आज आपका रुजहान रहेगा किसी भी कार्य को करने से पहले उसके बारे में आप गहराई से चानवीन करें इससे आपको उत्तम रिजल्ट प्राप्त होंगे साथ ही साथ समाज में आपका मान सम्मान वेरुत्बा भी बढ़ेगा बच्चों की किसी उपलब्दी से घर में आज सुकून बरा माहूल रहेगा अगर घर में सुधार या साज सज्जा संबंदित कोई योजना बन रही है तो वास्तु संबंदित नियमों का भी आप अवश्य पालन करें दोस्तों किसी मित्र के मुसीबत के समय में आज आप उसका सयोग करेंगे जिससे आपको आत्मिक खुसी प्राप्त होगी साथ ही आपका अपने उसूलों और सिद्धान्तों पर अडिक रहना समाज में आपके मान सम्मान में भी विरत दी करेगा बुजुर्गों का आशिरवाद और इसमें आज आपको प्राप्त होगा रचनात्मक वैधार्मिक क्रिया कलापों के पिरती आज आपका रुज़ान रहेगा जरुतमंदों की साहिता में भी आज आपका समय व्यतित होगा चुनोतियों को स्विकार करना आपके लिए उपलब्दी का मार्ग भी आज खोलेगा जिससे आपको काफी खुसी का अनुबब होगा दोस्तो अब बात कर लेते हैं आज आपक पर नियंतर रखें क्योंकि कभी कभी वहवार में चड़ चड़ापन आपको अपने लक्ष से भटका सकता है और किसी से धन संबंदित लेन देन को भी आज इस्तगिधी रखें दोस्तों आपके श्वयभाव में एक कारण ही गुस्सा या उग्रता आने से अचानक ही बनते बनते कामों में विग्न पड़ जाता है इसलिए आत्म अवलोकन करना आवश्चक है और अपनी किसी भी योजना पर कार्य करने से पहले उस पर अच्छी तरह से सोच विचार कर लें दोस्तों बच्चों के किसी समस्या को लेकर आज तनाव रहेगा उन्हें मार्ग दरसन द रक कर बूलने की आज संभावना बन रही है दोस्तों अपने खर्चों को सीमित रखें नहीं तो बजट बिगड़ सकता है किसी नजिदी की रिष्टिदार से आपकी जिद की वज़े से संबंद खराब होनी की भी आसंग का है दोस्तों अपने श्वबाव में लचीला पन तता रिष्टों की मरियादा का भी आपको ध्यान रखने की आवश्चकता है दोस्तों संतान की किसी गलत संगती की वज़े से आज चिंता रहेगी परन्तु आपकी समस्दारी वे सूजबूज से समस्या का हल भी निकलेगा ध्यान रहे कि भावुकता में आकर कोई भी निर ना लें वैवारिक जश्टी कौन रखना आपके लिए आवश्चक है दोस्तों विरोधी आपके लिए आज कुछ मुस्किलें पैदा कर सकते हैं परन्तु आप अपना आत्म विश्वास बनाए रखें आपको विजय हासिल होगी दोस्तों साथी साथ आपको अपनी योजना में आज सफलता प्राप्त करने में कुछ मुस्किलों का भी सामना करना पड़ सकता है जिससे आपका मानसिक तनाओ बढ़ सकता है थोड़ा साथान रहें दोस्तों बात कर लेते हैं आपकी लव लाइफ के शिरेने वाली है दोस्तों वहवायत जीवन को खुस में बनाने में आपकी भूमी का अधिक महतपोण रहेगी प्रेम संबंध में किसी प्रकार की खटास उत्पन होने की संभावन बन रही है अपने वहवार को आप सैयमित रखें दोस्तों अपने प्रतिक कारये में जीवन साती की सलाव लेना आपके कई कारों को पूरा करने में मदद करेग प्रेम संबंदों में भी परिवारिक शुकरती प्राप्त होगी दोस्तों वेस्तता के कारण घर परिवार की देखवाल में उचित समय नहीं दे पा रहे हैं परन्तु जीवन साथी आपकी परिशानियों को समझेंगे और आपका पूर्ण सेयोग करेंगे दोस्तों घर के किसी भी मुद्दे को आपस में बैठ कर सांती पूर्ण तरीके से सुल जाएं और माहूल को खुसनुमा बनाने के लिए मनोरंजन संबंदित प्रोग्राम भी बनाएं इससे आपके प्रेम संबंद काफी मजबूत होंगे और आपके प्रेम जीवन में काफी ग जनुबब व्यक्ति की सला आवश चले क्योंकि कुछ निर्ने गलत होने की आज आशंका है विद्ध्यार्तियों को भी कहीं नोकरी संबंदित विबागिय परिक्षा में मन मुताविक परिणाम प्राप्त हो सकते हैं किसी विशिष्ट व्यक्ति से आज मुलाकात हो सकती है और उसकी सला आपके विवशाय के लिए अधिक फायदेबंद तथा तरक की दायक रहेगी दोस्तो इसकी बहुत अधिक आवशक्ता हैं इस बात का आप जरूर ध्यान रखें नोकरी पेशा व्यक्ति को कोई उपलब्दी मिलने के योग आज बन रहे हैं जिससे उनको काफी खुसी का अनुबब होगा दोस्तो विवशायक उदेश्यों को लेकर भी आज कोई नजदी की यात्रा संभव हैं अगर किसी नए कारे की शुरूरात की हैं तो अब उसके उचिते पेढ़नाम आपको मिलने सुरू हो जाएंगे नोकरी सेवारत व्यक्ति के लिए भी कुछ ने अवसर आज बन रहे हैं दोस्तो आपको अपनी मेहनत के अनुबब आज फल दायक पेढ़नाम प्राप्त होंगे परन्तु मार्केटिंग वे भार के कारों को आज इस्तागित रखें किसी नजदी की मित्र की सला पर गंभीरता से विचार करें तोकि यह सला आपके लिए काफी फायदेबंद साबित हो सकती हैं दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपका स्वास्त कैसा रहने वाला हैं दोस्तो आज गला खराब और खासी जुखाम जैसी समस्यां उत्पन हो सकती हैं ला परवाई ना करें अपनी दिन चरिया विवस्थित रखें और आयरुवेदिक चीजों का भी अधिक से अधिक आप शेवन करें। साथी साथ अपने स्वास्त को और भी अच्छा रखने के लिए आप रुजान योग करें, वयाम करें, स्वस्त रहें। इस दीपक में थोड़ा तेल डालें और चार आपको रुई की बाती इस दीपक में लगानी हैं क्योंकि यह दीपक चार मुकी हैं। आपको फिर इसके बाद इस दीपक को पीपल के पेड़ के नीचे जलाना हैं। और मनीमन आपको भगवान शुरदेव का इसमरण करना हैं। जया दोस्ते ऐसा करने से भगवान शूरदेव बहुत प्रसन होंगे और आपके घर में धन, वैभव और यसमे व्रद्धी होगी और आपके समस्त कार्रे बहुत यासानी से बनते चले जाएंगे और आपको अवश्य ही लाब प्राप्त होगा तो भगवान शूरदेव का अस सूरदेव वश्य लिखें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें धन्यवाद